हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल इंदरास क्रियेशन्स आज मैं आपके साथ पुराने टॉविल के कुछ आइडिया शेयर करूंगी जैसे बालों में सिर में बांधने के बाद टॉविल किचिन के लिए टॉविल बाथरूम के लिए टॉविल गरम बरतन उतारने के ल लफ्स और और कैसरोल में रोटी रखने के लिए उपर नीचे के कपड़े तो देखिए फ्रेंड्स पुराने टॉविल ठैकने से पहले आप यह मेरे आइडिया जरीर देखिए अब प्लीज एक बार इस्तेमाल जरूर करिएगा कोशिश करिएगा आप बना लेंगी पहले आइडिया के लिए मैंने यह 20 इंच लंबी और 10 इंच ओड़ी अकवार पर कटिंग कर लिए टॉविल को दुहेरा करेंगे और इस अकवार की कटिंग को रखने के बाद इस पर चारों तरफ निशान लगा लेते हैं निशान लगाते समय ठोड़ा ध्यान रखेंगे हम कि थोड़ी दूरी पर ही इसका निशान लगाएंगे क्योंकि हमें आदे-ादे इंच की सिलाई भी देनी होगी इसलिए आदा इंच छोड़के हम दूरी पर निशान लगा लेते हैं निशान लगाने के बाद इसके कटिंग कर लेंगे कटिंग करके फिर इसके हम यह सिलाई कर देते हैं सिलाई करने के बाद देखे फ्रेंट्स यह ऐसा दीखेगा यह सिलाई कर दी है और जो सामने से खुला हुआ था इसमें मैंने ये पाइपिंग लगा दिया है और एक लूप लगा दिया है और पीछे की तरफ ये तीन बटन लगा दिये हैं थोड़ी थोड़ी दूरी पर ये बटन लगा दिये हैं और इसको सिर में डाल के इस तरीके से उपर लपेटेंगे और लपेट के पीछे ले जाकर एक बटन में इस लूप को डाल देंगे, देखिए सिर पे बनावा, देखिए इस तरीके से बन जाएगा, वाव, इसे लाइक ज़रूर कीजेगा, देखिए बटन इतनी दूरी पर जो लगे हैं, वो इस तरीके से लगे हैं, कि इसको बच्चे भी पहन सकते हैं, छोटे सिर मे में भी फिट आएगा, अब हम सेकिंड आइडिया शेयर करते हैं, यह मैंने 6 इंच लंबी और 4 इंच चोड़ी हाथ के हिसाब से पेपर कटिंग कर ली है, अब इसको टॉविल पर दूसरा निशान लगा के काट लेते हैं, आदा इंच उपर से छोटा एक-एक खपड़ा औ और इसमें हम इस तरीके से सिलाई कर देंगे, और चारो तरफ पाइपिंग भी लगा देंगे, पाइपिंग लगा के जड़ा शोग अच्छी हो जाती है, देखिये फ्रेंड्स, और इसको इस तरीके से हाथों में पहन कर, यह हमारे गलफ्स तयार हो गए, और कोई भी हम ग हम इसके चारो तरफ निशान लगा लेते हैं, निशान लगा के फिर हम इसकी कटिंग कर लेंगे, इसको काटने के बाद बिल्कुल इसी नाप का हम एक दूसरा पीस और काट लेते हैं, यह देखिये फ्रेंड्स, दो पीस हमारे तयार हो गए, अब इसके हम चारो तरफ पाइपिंग लगाने के बाद देखिये फ्रेंड्स, कैस्टरोल में एक हम नीचे लगाएंगे, बीच में हम रोटिया रखेंगे, और फिर उपर से एक और ढख देंगे, तो हमारी रोटिया मुलाइम बनी रहेंगी और कैस्टरोल बंद कर देंगे, अब मैं आपके साथ फ पूल लगा दिया है और सबसे उपर लूप बना दिया है बाथ रूम में हाथ पहुंचने के लिए इसको टांग दिया अब आपके साथ ये फिफ्स आइडिया शेयर करती हूँ ये किचन के लिए टॉबिल बनाई है देखिए इन सब में जो मैंने पाइपिंग लगाई है वो भी मैंने पुरानी मेक्सिको काट कर बनाई है तो देखिए ये हमारे पांचो आइटम तयार है प्लीज मेरे इस वीड बाई बाई